खबर lalu prasad yadav से जुड़ी हुई है। lalu prasad yadav के चाहने वाले और आरजेडी के समर्थक जितने लोग हैं उन सभी के लिए खुशखबरी है। नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक तिवारी और आप देख रहे हैं Bole Bharat. जिस तरीके से lalu prasad yadav को लेकर के कह लीजिए कि अभी CBI की अदालत में केस चल रहे हैं, जमानत मिलने के बाद lalu prasad yadav बाहर हैं, अभी पटना में मौजूद हैं। लेकिन इसी बीच किडनी ट्रांसप्लांट के लिए lalu prasad yadav को सिंगापुर जाना था और आप सभी को मालूम है कि दुमका ट्रेजरी केस में lalu prasad yadav के ऊपर प्रतिबंध लगे हुए हैं, वो देश से बाहर नहीं जा सकते हैं। ऐसे में lalu prasad yadav ने अपने तरफ से अर्जी लगाई थी कि उन्हें देश से बाहर सिंगापुर जाने की इजाज़त दी जाए, पासपोर्ट रिन्यूअल कराने की इजाज़त दी जाए, जब्त पासपोर्ट को रिलीज किया जाए ताकि वो सिंगापुर जाकर अपनी इलाज करवा सके। इसी बीच CBI की विशेष अदालत ने आज फैसला सुनाते हुए ये कहा है कि आप सिंगापुर जाकर के इलाज करवा सकते हैं। अब CBI के CBI की विशेष अदालत के द्वारा लगाए गए प्रतिबंध कह, कह लीजिए कि एक तरीके से ख़त्म कर दिया गया है। lalu prasad yadav की अर्जी के बाद आ, अब वो सिंगापुर जा सकते हैं। तो ये lalu prasad yadav और उनसे जुड़े समर्थकों के लिए एक बड़ी ही खुशखबरी की बात है। जिस तरीके से lalu prasad yadav ने पासपोर्ट रिन्यूअल के लिए याचिका दायर की थी, जिसमें आरजेडी सुप्रीमो ने पासपोर्ट लौटाने और देश से बाहर जाने के लिए इजाज़त मांगी है। उन्होंने यह अपील चारा घोटाले में दुमका ट्रेजरी मामले में की है। lalu prasad yadav चारा घोटाला मामले में जमानत मिल गई थी। जमानत के दौरान कोर्ट ने यह शर्त रख दी थी कि वो देश से बाहर नहीं जाएंगे, इसलिए लालू का पासपोर्ट भी सीज कर लिया गया था। मंगलवार को मामले की सुनवाई के बाद CBI के विशेष कोर्ट ने lalu prasad yadav के पासपोर्ट को रिलीज करने का आदेश जारी कर दिया है। अब जल्द ही लालू किडनी ट्रांसप्लांट के लिए सिंगापुर जा पाएंगे, जिसकी तैयारी में पहले से ही आरजेडी खेमा लगा हुआ है। lalu prasad yadav अभी हाल ही, हाल ही में अपना पचहत्तरवां जन्मदिवस मनाए। मना जन्मदिवस की हर एक खबर हम आप तक पहुंचा ही रहे थे। इसी बीच चर्चाएं यह भी चल रही थी कि किडनी ट्रांसप्लांट के लिए सिंगापुर जाने की इजाज़त मांगी गई है। अब अदालत के ऊपर निर्भर करता था कि क्या इजाज़त मिलेगी या अब भी प्रतिबंध लगे रहेंगे। लेकिन बात यहाँ इलाज कराने को लेकर के है, बात यहाँ जीवन शैली को लेकर के है, इसलिए इजाज़त दी गई है। जिस प्रकार से lalu prasad yadav को सिंगापुर जाने की इजाज़त मिली है, उसके बाद से लगातार आरजेडी खेमा में अब उत्साह देखने को मिल रहा है। बहुत जल्द lalu prasad yadav यानी आरजेडी सुप्रीमो सिंगापुर रवाना हो सकते हैं अपने इलाज के लिए, किडनी ट्रांसप्लांट के लिए। वहां पर पहले से ही lalu prasad yadav की बुकिंग कराई जा चुकी है। जिस प्रकार से खबरें मिल रही है उसके अनुसार बहुत जल्द lalu prasad yadav सिंगापुर जाने की प्लानिंग जो कर रहे थे वो अब सफल होगा। क्या कुछ आगे नया अपडेट आएगा वो भी हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही रहने दीजिए, आगे फिर होगी मुलाकात। नमस्कार।